हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजन और स्वागत है आपका हमारे चैनल tailoring Guruji पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को कॉलर वाली कुर्ती की कटिंग बताने वाला हूं। इसमें लंबाई होगा इकतालीस इंच का, चेस्ट अड़तीस इंच का, कमर चौंतीस इंच, शोल्डर बॉडी के नाप पे साढ़े चौदह इंच है और सामने का गला साढ़े सात इंच है। केवल इतने ही मेजरमेंट पे अभी फोकस करेंगे, बाकी सब कुछ कटिंग के वक्त मैं आप लोगों को क्लियर एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, यहां पर ध्यान से देखिएगा, इस मेजरमेंट चार्ट को हम यहां से हटाते हैं और उसके बाद सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां पर आज मैं आप लोगों को पेपर से कटिंग करने के लिए पूरा बता रहा हूं, मतलब फर्मा बनाने के लिए बता रहा हूं आप लोगों को कॉलर वाली कुर्ती का किस तरीके से आप फर्मा बनाओगे कॉलर वाली कुर्ती का, वो पूरा मैं एक्सप्लेन करूंगा। जिस तरह के पेपर कटिंग्स आप लोग मेरे से मंगाते हो या अमेज़न पर हमारे प्रोडक्ट्स को आप ऑर्डर करके मंगाते हैं, उसी तरीके से आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा ये पूरा पेपर कटिंग। ठीक है, आप लोग चाहते हैं इस पैकेट को मंगाना तो जल्द से जल्द आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और जिन लोगों को सीखना है इस वीडियो को पूरा ध्यान से अब देखिए। तो फ्रेंड्स, यहां पर देखना, सबसे पहले लेंगे हम बिल्कुल सीधा निशान, ये इस तरीके से ये हो गया। ये निशान लेने के बाद यहां पर डेढ़ इंच नीचे एक और निशान आपको लेना है, ये दो निशान आपको लेना ही है। ठीक है, उसके बाद देखिए इंची टेप का यूज करेंगे और जैसा कि मैंने कहा बॉडी नाप पे शोल्डर कितना है, साढ़े चौदह इंच का, तो यहां पर आप लोगे एक इंच का मार्जिन और उसके बाद हम निशान लगाएंगे। लेकिन उससे पहले देखिए यहाँ पर एक लंबाई के लिए मैं सीधा सीधा आप लोगों को बता देता हूँ कि 41 इंचेस लंबाई है इस कुर्ती की, तो ये 41 का हम निशान लगा लेते हैं। अभी केवल लंबाई का ये निशान मैं लगाने के लिए बता रहा हूँ, उसके बाद जो है हम आगे बढ़ेंगे इसमें। तो यहाँ पे मार्जिन हमको लेना पड़ेगा, एक इंच का मार्जिन ले लेते हैं नीचे मोड़ने के लिए। ठीक है, और इस निशान को बराबर इस प्रकार से स्केल से मिला लेंगे, ये ऐसे, ये हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पे शोल्डर की। तो शोल्डर इसमें है साढ़े चौदह इंच का, तो साढ़े चौदह का प्लस करके, कहने का मतलब एक इंच प्लस करके आपको साढ़े पंद्रह पे निशान लगाना है। जब भी आप कॉलर वाले पैटर्न बनाएंगे, बॉडी मेजरमेंट में जितना भी शोल्डर है उसमें एक इंच प्लस करके हाफ करना है। ठीक है, ये दो जगह पे आपको ये निशान लगाने हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सीधा सीधा एक इंच इस शोल्डर को डाउन कर देना है। यहाँ पर हम चाहें तो छोटे स्केल का भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो बड़े स्केल का भी कर सकते हैं। छोटे स्केल से काम आसान हो जाता है। ये देखो, ये बिल्कुल सीधा हमने मिला लिया। अब यहाँ पे बात करेंगे गले की, तो ढाई इंच का गला होता है, ये ढाई इंच गले का निशान। ठीक, यहाँ से हम पहले शोल्डर को डाउन कर देते हैं। ये चीज़ आप नोटिस करेंगे, ये इस प्रकार से शोल्डर को डाउन कर देते हैं। उसके बाद आर्म होल, तो आर्म होल का निशान आपका लगेगा लूजिंग वगैरह ऐड करके। जैसे चेस्ट साइज है अड़तीस का, लेकिन हम बॉडी मेजरमेंट होने की वजह से कम से कम स्टैंडर्ड लूजिंग तीन इंच की देंगे, तो ये हो जाएगा इकतालीस। ठीक है, चेस्ट हो जाएगा इकतालीस, तो हम राउंड फिगर में बयालीस के हिसाब से चलेंगे, जिसका मेजरमेंट आर्म होल का बैठेगा सवा छः इंच पर। इसके लिए मैंने चार्ट वगैरह भी आप लोगों को दिया है किस तरीके से आप फॉलो करोगे। सवा छः साढ़े छः पे परफेक्ट बैठेगा ये ऐसा।
ये चीज़ करने के बाद जैसे हमने शोल्डर को डाउन किया वैसे ही हमें आर्म होल को भी यहाँ पे इस प्रकार से डाउन कर लेना है। ये बहुत ही बेसिक चीज़ है, इसको उतना ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं मुझे। अब देखिए आर्म होल गोलाई गले की अगर बात करें तो उसको मैं बाद में बताऊंगा, पहले देखते हैं चेस्ट, कमर, हिप मेजरमेंट कैसे लेना है। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान देंगे कि कमर की दूरी कितने इंच पे आएगी, हिप की दूरी कितने इंच पे आएगी और इसके साथ साथ कैसे हमें इसका मेजरमेंट लेना चाहिए। तो शोल्डर पे आप टेप रखें ये इस प्रकार से। कमर का जो आप निशान लगाओगे ये लगाओगे साढ़े पंद्रह इंच पर, ठीक, ये ऐसे। उसके बाद हम आते हैं हिप की बात करेंगे तो साढ़े इक्कीस इंच पे इसका हिप निशान लगेगा। इन दोनों निशानों को स्केल से हमें इस तरीके से मिला लेना है। ये हो गया, ये ऐसे। उसके बाद यहां पर हम बात करेंगे मेजरमेंट की। तो चेस्ट 38 इंच का है, 3 इंच का बॉडी नाप होने की वजह से हम देंगे लूजिंग, तो ये हो जाएगा एक चालीस इंच, मतलब 41 इंचेस। अब 41 का चौथा हिस्सा कितना होगा, ये होगा आपका सवा दस इंच। तो ये सवा दस का निशान और डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन, इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। कमर की वैसे ही बात करें, कमर कितना है 34 इंच का, 3 इंच का इसमें भी लूजिंग देंगे तो ये हो जाएगा 37, और 37 का जो चौथा हिस्सा है वो कितना होगा, सवा नौ इंच, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आपको निशान लगाना है और यहाँ पर भी डेढ़ इंच का आपका सिलाई मार्जिन आएगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अब बात करते हैं हिप की। तो यहाँ पर हिप का मेजरमेंट मैंने लिखा नहीं, हिप जो है इसका आपका है 40 इंच का, ठीक है। तो हिप में हमेशा इस बात का ध्यान रखना कि हिप में सिर्फ 2 इंच का आपको लूजिंग देना है। 2 इंच का जैसे लूजिंग देंगे, 40 इंच का हिप है तो ये हो जाएगा 42 और उसका चौथा हिस्सा करके साढ़े दस पे इसका निशान लगाते हैं। ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है। और हिप पे हमेशा सिलाई मार्जिन 1 इंच का ही दोगे, चाहे किसी भी साइज के लिए आप बना रहे हो। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। इस वीडियो को आप अगर पूरा देखते हैं आपको कहीं पर कोई डाउट नहीं होगा और बहुत ही अच्छे तरीके से आप कटिंग को सीख पाएंगे। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट आप सभी लोगों से, जिन लोगों को पेपर कटिंग मंगाना है वो तो डिस्प्ले पे चल रहा है व्हाट्सअप नंबर पे आप इंक्वायरी कर ही सकते हैं। जिन लोगों को कटिंग आगे इसी तरह से सीखनी है, हमारे चैनल को सपोर्ट करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप नए आए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। अभी देखिए इन निशानों को मिलाने के लिए बता रहा हूँ, तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये इस प्रकार से इन निशानों को ऐसे ये मिलाना है, ठीक है। यहाँ पर भी इस प्रकार से मिलाना है, ठीक है। अब देखिए ये ऐसे, तो मार्जिन वाला निशान भी आपका सेम मिलेगा और फिटिंग वाला निशान भी। हिप से कमर, कमर से चेस्ट। ये करने के बाद जितना हिप है उतना ही दामन लो। अगर आपने दामन का मेजरमेंट नहीं लिया, हिप कितना है बयालीस इंच का, जिसका चौथा हिस्सा हमने साढ़े दस लिया, तो यहाँ पर भी सीधा सीधा साढ़े दस का निशान, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर जो है एक इंच का यहाँ भी हमें मार्जिन लेना है, सिलाई का मार्जिन, और ये इस प्रकार से जो है इसको मिला लेंगे। तो मैं उम्मीद करूंगा फ्रेंड्स आप लोगों को सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही होंगी और किसी भी तरह का डाउट आप लोगों को नहीं होगा। बाकी अगर कोई भी डाउट है आप कमेंट में लिख सकते हो। आगे जब भी मैं वीडियोस बनाऊंगा तो उन सब चीज़ों को ध्यान रखूंगा कि आपको किस तरह की प्रॉब्लम है और आगे उसी टॉपिक पे वीडियो शूट करेंगे। ये चीज़ करने के बाद अभी देखिए हमको क्या करना है, गला और आर्म होल। तो यहाँ पर गले की अगर बात करें फ्रेंड्स तो ढाई इंच का गला लेंगे, ये चीज़ मैंने शुरू में ही बताया था। कॉलर वाला है तो यहाँ पर आप क्या करोगे, अगर बहुत हेवी साइज बना रहे हो पौने तीन इंच का भी गला लिया जा सकता है। कॉलर वाले में गले का जो फ्रेम बनेगा, जैसे हम ले रहे हैं सामने का गला सात इंच का, ठीक है, तो ये सात इंच का निशान, बिल्कुल इस चीज़ को थोड़ा बारीकी से देखें, ध्यान से देखें और सीखें। ये इस प्रकार का निशान। उसके बाद जो है गले की जो चौड़ाई जिसकी हम बात करते हैं वो नीचे भी लगभग ढाई इंच ही रहेगा। स्केल से इसको बराबर मिला देंगे। मिलाने के बाद यहां पर देखना, जैसे हम शेप देना चाहते हैं वी गले का या कॉलर नेक में जिस तरह के भी गले आप चाहते हो उस तरह का आप शेप दे सकते हो, ठीक है। तो ये हम इस टाइप का एक शेप दे देते हैं कॉलर पैटर्न के लिए, ठीक। और उसके बाद जैसे कॉलर का निशान एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, तो कॉलर के लिए यहाँ पर देखना हाफ कॉलर अगर हमको लगाना है तो यहाँ पर हम निशान लेंगे तीन इंच का। बहुत ही ज़्यादा छोटी साइज़ है, इसको ढाई इंच पे ले सकते हो, मीडियम साइज़ों में तीन इंच पे, पौने तीन इंच पे इस तरह से निशानों को लगाया जाता है। इसके लिए कभी डिटेल्स में बात करूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब आते हैं हम पीछे पल्ले पे, यहीं से देखिए ये बहुत ही मेजर चेंज होता है कॉलर वाली कुर्ती में हमारे कटिंग्स में। तो यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ से डेढ़ इंच ऊपर, उम्मीद करूंगा आप लोगों को क्लियर दिख रहा होगा, ये डेढ़ इंच ऊपर यहाँ पर हमने निशान लगाया, ढाई इंच की दूरी यहाँ पे नाप लेनी है, ये हो गया स्टार मार्किंग के साथ। और उसके बाद यहाँ पर भी डेढ़ इंच ऊपर, कहाँ से डेढ़ इंच ऊपर, डाउन वाले निशान से, ठीक है। और ठीक उसी तरीके से ये निशान भी आपको मिला देना। तो ये करने के बाद अब हमारी बारी आती है इस निशान को यहाँ से इस तरह से एक शेप देने की, जिसको आप पीछे गले का शेप बोलो या कॉलर फिटिंग का शेप बोलो, जो भी बोलो, ठीक है। ये पूरा ड्राफ्ट कंप्लीट करने के बाद अंत में हम बात करेंगे आर्म होल गोलाई की। इंपॉर्टेंट चीज है आर्म होल गोलाई किस तरीके से देनी चाहिए। तो यहाँ पर देखना, ये इस प्रकार से जो है आर्म होल की गोलाई दी जाती है।
ये ऐसे, ठीक है। इसमें कुछ चीज़ें नोटिस करने वाली होती है, लेकिन आज इस वीडियो में मैं उतना डिस्कस नहीं करूंगा। बस इतना बता देता हूं आप लोगों को कि पहली गोलाई आपको एक इंच की दूरी से देनी है, दोनों गोलाइयों के बीच में पौन इंच का गैप आपको रखना है और राउंड शेप इसी प्रकार से देना है। बाकी आर्म होल के लिए जो पर्टिकुलर वीडियो मैंने डाल रखा है उसको आप जा करके देख सकते हो। और एक बार फिर से आप सभी लोगों से कहना चाहूँगा, जो लोग हमारे द्वारा बनाए गए पेपर कटिंग्स को ऑर्डर किए हैं उनको किसी भी तरह का कोई मार्जिन नहीं देना, केवल इस फर्मे को रखना है, कटिंग करना है। अमेज़न से आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं जो लोग ऑर्डर करना चाहते हैं, या फिर अगर आपको थोड़ा बहुत डिस्काउंट चाहिए तो आप डिस्प्ले पे जो नंबर चल रहा है उस पर व्हाट्सअप करके इन पैकेट्स को मंगा सकते हो। उम्मीद करूंगा आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं राजन आपसे फिर मुलाकात करता हूं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।